जय श्री कृष्ण, आप सभी को कैसे हैं आप? 23 अक्टूबर 2023 का दैनिक राशिफल लेकर आ चुकी हूँ। मेष, वृष या मिथुन, किस राशि को मिलेगी परेशानी, जाने दैनिक राशिफल और साथ में उनका उपाय। तो क्या कहते हैं आपके सितारे, जानने से पहले जान लेते हैं आज का पंचांग क्या है। आज की तिथि है नौमी तिथि, पाँच बज के चौवालीस शाम के समय, उसके बाद दशमी तिथि लग जाएगी। आज का नक्षत्र है श्रवण, पाँच बज के चौदह मिनट शाम के, उसके बाद धनिष्ठा नक्षत्र लगेगा। आज का करण है कौलव और तैतिल। आज का पक्ष है शुक्ल पक्ष। आज का योग है गण। आज का वार है सोमवार। तो चलिए जानते हैं क्या कहते हैं आपके सितारे और किस तरह से रहने वाला है आपका दिन। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के जातक आज विद्यार्थियों और खिलाड़ियों के लिए सर्वोत्तम समय चल रहा है। शाम को दोस्तों के साथ अच्छा समय बीत सकता है। आपके वैवाहिक जीवन में कलह बढ़ता नजर आ रहा है। शुभ कार्य होने का योग बन रहा है। भाई बहन के लिए रोजगार के अवसर मिलेंगे। भाई बहन को सुख समृद्धि में वृद्धि का योग बन रहा है। आपका काम करने का तरीका बदले। रिश्तेदारों से मुलाकात होगी। क्रोध तथा उत्तेजना पर नियंत्रण रखें। नए व्यापार के अवसर मिलेंगे। आज क्या नहीं करें, आज किसी को भी उधार ना दें। आज का महा उपाय, आज विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करेंगे तो बिगड़े काम बनेंगे। आज का शुभ रंग है लाल। वृष राशि। वृष राशि वालों आज जीवन साथी से सहयोग तथा लाभ की संभावना बन रही है, फिर भी कुछ मामलों में विवाद उत्पन्न हो सकता है। स्वास्थ्य का ख्याल रखें। पैसों की कमी की वजह से आपको कई दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। कर्जों का दबाव भी आप पर बना रहेगा। कामकाज की बात करें तो नौकरी करने वाले जातकों को बड़ी सफलता मिल सकती है, हालांकि आपको काफी कड़ा परिश्रम करना पड़ सकता है। आज क्या नहीं करें, आज चावल से परहेज करें। आज का महा उपाय, आज पांच तुलसी का पौधा घर में जरूर लगाएं या तो मंदिर में दान करें। आज का शुभ रंग है हरा। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले आज आपका दिन खुशनुमा रहने वाला है। व्यावसायिक योजना फलीभूत होगी। क्रोध एवं काम वृत्तियों से परे रहने की आवश्यकता है, अन्यथा मुसीबत में पड़ सकते हैं। स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहें। रचनात्मक कार्य में मन लगाएं। जीवन साथी के साथ कहीं घूमने का प्लान बना सकते हैं। पारिवारिक जीवन में आपसी तालमेल मानसिक बल देगा। आपके विरोधी भी सक्रिय रहेंगे और वे आपके लिए मुसीबत खड़ी कर सकते हैं। आज क्या नहीं करें, आज जमीन ना खोदें। आज का महा उपाय, आज घर में गुलाब की खुशबू महकाएंगे तो लाभ मिलेगा। आज का शुभ रंग है हरा। कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए आज संतान को समाज सामाजिक कार्य करते देख आपके मन में प्रसन्नता होगी। व्यवसाय कर रहे लोगों को आज अचानक से धन लाभ मिल सकता है। व्यस्तता के चलते जरूरी कार्य बाधित होंगे। आपके स्वास्थ्य में थोड़ा कष्ट हो सकता है।
जिसके लिए आपको सावधान रहना होगा। आज बाहर के खान पान से आपके पाचन तंत्र पर बुरा प्रभाव पड़ सकता है। नए संबंध अनिष्टकारक हो सकते हैं। हर कोई आपकी प्रतिभा का लोहा मानेंगे। आज क्या नहीं करें, आज लड़ाई करने से बचें। आज का महा उपाय, आज तुलसी के पौधे में रोज सुबह शाम दीपक जलाएं। आज का शुभ रंग है लाल। सिंह राशि, सिंह राशि वाले आज आपको कोई नया काम या प्रोजेक्ट मिल सकता है। प्राइवेट कर्मचारियों के लिए आज का दिन बेहतरीन रहेगा। किसी नए व्यवसाय की शुरुआत पर आप करेंगे। आप कोई नया प्लाट खरीदने का विचार कर अपने घर विचार के साथ, घर परिवार के साथ मिलकर करेंगे। आपका आर्थिक पक्ष पहले की अपेक्षा और भी बेहतर रहेगा। व्यापार में निर्णय सोच समझ कर लें। अच्छी संगति का साथ दें जिससे आप भी एक अच्छे नागरिक बने और देश की सेवा करें। आज क्या नहीं करें, आज नशे से दूर रहें। आज का महा उपाय, आज गरीबों को दान और बुजुर्गों की सेवा करें। आज का शुभ रंग है हरा। कन्या राशि, कन्या राशि वालों, आपके दिन की शुरुआत आपके अनुकूल होने वाली है। आप अपने प्रिय द्वारा कही गई बातों के प्रति काफ़ी संवेदनशील होंगे। आज आपको किसी रुके हुए काम के पूरा होने से खुशी मिलेगी। विद्यार्थियों के लिए दिन बेहतर रहने वाला है। उन्हें किसी परीक्षा में सफलता मिलने से उनका व उनके परिवार का नाम रोशन होगा। आज छिपे शत्रुओं से बचने की कोशिश करें। आवेश में कोई कार्य नहीं करें। आज क्या नहीं करें, आज झगड़ा विवाद से दूर रहेंगे तो अच्छा रहेगा। आज का महा उपाय, बरगद के पत्ते पूजा स्थल पर रखें। आज का शुभ रंग है हरा। तुला राशि, तुला राशि के जातक आज पारिवारिक सुख बना रहेगा। सेहत थोड़ी कमजोर हो सकती है। अति उत्साह से हानि होने की आशंका है। आपको माता पिता का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। कोई अप्रिय या अशुभ समाचार मिलने से आपकी कार्यक्षमता प्रभावित हो सकती है। आज आपके विरोधी भी आपके सामने दोस्तों का हाथ आगे बढ़ाएंगे। व्यवसायिक गतिविधियां धीमी होने के कारण आप अपनी योग्यता और मेहनत से अपनी आर्थिक स्थिति को बनाए रखेंगे। आज क्या नहीं करें, आज मेहमानों का निरादर ना करें। आज का महा उपाय, गणेश जी की पूजा अवश्य करें। आज का शुभ रंग है हरा। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि, आज आपको पैसों से जुड़े कुछ मामलों पर विचार करना होगा। पिछले कुछ समय से चल रही कोई चिंता भी दूर हो सकती है। आलस्य के कारण किसी भी काम को टालने की कोशिश ना करें। कार्य की अधिकता के कारण आपको मानसिक परेशानी रह सकती है। नेगेटिविटी विचारों से दूर रहें। विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना चाहिए। करियर को लेकर आज दिन उत्तम रहने वाला है। कला व कौशल से जुड़े लोगों को आज सफलता मिलती नजर आ रही है। आज क्या नहीं करें, आज किसी का सामान देखकर लालच से बचें। और आज का महा उपाय, आज गरीबों को भोजन कराएंगे तो लक्ष्मी की कृपा बरसेगी। आज का शुभ रंग है काला। धनुराशि, धनुराशि, आज आपके मन में नेगेटिविटी की थॉट्स आ सकते हैं। आप बस अपने काम पर गौर दें, दूसरों की बातों पे ध्यान ना दें। यदि आप दिन की शुरुआत बहुत पॉजिटिव विचारों से करते हैं तो दिन अच्छा हो सकता है। आप सौहार्दपूर्ण संबंध विकसित कर अपना काम निकाल सकेंगे। व्यापारिक लाभ मिलने की संभावना बनती दिखाई दे रही है। नौकरी सेवारत लोग अपने कार्यों को बखूबी अंजाम देंगे। पति पत्नी आपसी सामंजस्य बनाकर रखेंगे। आज क्या नहीं करें, आज घर में गंदगी फैलाने से बचें। आज का महा उपाय, गाय और कुत्ते को रोटी अवश्य खिलाएं। आज का शुभ रंग है हरा। मकर राशि। मकर राशि जातक आज व्यापार में भागीदारों के साथ लाभदायी विचार विमर्श होगा। आज के दिन आप किसी अज्ञात भय से परेशान रहेंगे। आपका रुका हुआ कार्य चल पड़ेगा। आपको अपने बुजुर्गों का आशीर्वाद मिलेगा। गपबाजी और अफवाहों से दूर रहें। आपका जीवन साथी किसी खूबसूरत सरप्राइज से आपका दिन बना सकता है। आपको प्रेम एवं संतान का भरपूर साथ मिलेगा। आज के दिन किसी भी नए व्यापार की शुरुआत ना करें। आज क्या नहीं करें, आज चोरी ना करें और ना ही झूठ बोलें। आज का महा उपाय, आज पीपल के पेड़ में रोज सरसों के तेल का दीपक प्रज्वलित करें, लाभ प्राप्त होगा। आज का शुभ रंग है गुलाबी। कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातक आज आपके दृष्टिकोण में एक उल्लेखनीय बदलाव आएगा। आज आपका कोई बड़ा काम संतान के सहयोग से पूरा हो सकता है। माता पिता का सहयोग भी बना रहेगा। शाम को उनके साथ किसी धार्मिक स्थल पर जाने की संभावना है। धार्मिक कार्यों में रुचि और आध्यात्मिक रुचि की प्राप्ति होगी। मानसिक भटकाव के कारण काम पर ध्यान देने में कठिनाई हो सकती है। कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। आर्ट्स के छात्रों के लिए दिन बढ़िया रहने वाला है। आज क्या नहीं करें, आज भोजन में चावल का परहेज करें। आज का महा उपाय, आज कान्हा जी को रोज माखन मिश्री का भोग लगाएं तो आपके लिए अच्छा होगा। आज का शुभ रंग है नीला। मीन राशि। मीन राशि, आज आप किसी भी तरह का झूठ बोलने से बचें और अपने साथी की भावनाओं का आदर करें। मांगलिक कार्य संबंधी योजनाएं बनेंगी। व्यस्त दिनचर्या के बावजूद कुछ समय घर परिवार के साथ ऑनलाइन शॉपिंग और मौज मस्ती में भी व्यतीत हो सकता है। आय के नए स्रोत आपके पास आएंगे और आपके वित्त को बेहतर बनाने में मदद करेंगे। व्यर्थ के विवादों से दूर रहें तथा कहीं भी वार्तालाप करते समय संयमित व्यवहार रखें। अच्छा सोचें, क्रोध ना करें। आज क्या नहीं करें, आज खान पान पर ध्यान दें और खूब पानी पिएं। आज का महा उपाय, कील कवच और अगला का पाठ करना शुरू कर दें। आज का शुभ रंग है नीला। तो आज का दैनिक राशिफल हो चुका है। आपका दिन मंगलमय हो, ईश्वर की आपके ऊपर असीम कृपा दृष्टि बनी रहे। तो चलते चलते जान लेते हैं आज का महा उपाय। जैसे कि आज नौमी तिथि है, तो आज के दिन आप जब अपने कलश को उठाएं तो कलश का जल पूरे जल का जो जल है घर में छिड़काव करें। बचे हुए जल को आप किसी भी वृक्ष में डाल सकते हैं और जो आपने खेतरी या जो बोए हुए हैं वो अगर आप उठाते हैं आज के दिन तो आप उसमें से थोड़ा सा उठा के लाल कपड़े में लपेट के इसे अपने धन रखने के स्थान पे अवश्य रखें। और सूर्य अस्त के बाद आज नौ दीपक मिट्टी के लेके ये दीपक में आप सरसों का तेल चाहे घी डाल दें, लंबी बाती बनाएं और ये दीपक आप तुलसी के समक्ष जला दें और माँ लक्ष्मी से प्रार्थना करें कि आपके घर में स्थिर रूप से वास करें। वहीं बैठ के ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप अवश्य करें। ये छोटा सा उपाय ज़रूर से ज़रूर करें। आपके धन संबंधी जो भी समस्या चल रही है वो सारी दूर हो जाएगी। माता रानी की कृपा दृष्टि होगी आपके ऊपर और आपके जीवन में हमेशा खुशियां बनी रहेगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मुझे आज्ञा दीजिए।
फिर आती हूँ कल के दैनिक राशिफल के साथ में। आपका दिन मंगलमय हो। जय श्री कृष्ण आप सभी को।